वर्ष 2023 की शुरुआत के पहले से ही वृश्चिक राशि के जातकों के लिए एक चर्चा चहुओर जोर पकड़ने लगी है कि अभी कुछ समय पहले ही साढ़े सात ही समाप्त हुई थी, अब ये ढाई से तीन वर्ष का अंतराल भी नहीं बीता और पुनः ढैया का क्रम सामने रहेगा। खुद को संभालने का पूरा ही प्रयास कर रहे हैं, कामकाज को आगे बढ़ा रहे हैं, अब पुनः ढैया किस तरह की स्थितियों को निर्मित करेगी और व्यक्ति ये सोच कर ही भयाक्रांत हो उठता है, संशय के साथ में जीवन को देखने लगता है। परंतु यहाँ ये स्पष्टता रखने की ज़रूरत है कि साढ़े साती के क्रम के बाद में जब भी ढैया आती है और जो व्यक्ति अपनी कर्मशीलता को साथ में लेकर चलता है, हल्के फुल्के अवरोधों को चुनौती और संभावना मानकर जब आगे बढ़ने के लिए यत्न और प्रयत्नशील रहता है, तो वो ही ढैया का क्रम उसके लिए एक अलग रफ्तार को भी लेकर आता है। सत्रह जनवरी 2023 से शनिदेव मकर राशि स्थान से निकलकर, पराक्रम से निकलकर वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यहाँ चतुर्थ भावस्थ आधार के साथ में चलायमान रहेंगे। तो वहीं हम आपके समक्ष जनवरी 2023 का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुए हैं। प्रथमतया ग्रह गोचरीय गणनाओं का अध्ययन और उसके बाद में प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। चंद्रमा का प्रभाव वृश्चिक राशि स्थान में सत्रह, अठारह एवं उन्नीस के साथ में रहने वाला होगा। बुध की स्थितियां पूरे ही महीने देवगुरु बृहस्पति के मूल त्रिकोण में अपने शत्रु राशि स्थान में ही है। वहीं कम्युनिकेशन हाउस में बुध हैं, जो कि कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन के अप्रोच को और ज़्यादा रिफाइन और अलग पॉजिटिव अप्रोच में डिफाइन करते हैं। यहाँ शुक्र की स्थितियाँ बाईस जनवरी 2023 तक मकर राशि स्थान में ही है। सूर्यदेव चौदह जनवरी 2023 तक तो धनु राशि स्थान में रहेंगे और उसके बाद में अपने पुत्र के राशि स्थान में प्रवेश कर जाएंगे और वहीं से मकर संक्रांति जैसा त्यौहार भी रहेगा। परंतु सूर्यदेव का पराक्रम भावस्थ स्थितियों में होना, कर्मेश का पराक्रम भाव में होना, नौकरी पेशा जीवन के साथ जुड़े हुए महानुभावों के लिए अद्भुत संकेत का क्रम है। शनिदेव चतुर्थ भाव में, इस वजह से ढैया का क्रम अब चलायमान रहेगा। परंतु पुरानी भूमि से संबंधित कामकाज में इस समय विकास का देवगुरु बृहस्पति पंचमेश होकर पंचम भाव के साथ में अब गतिमान रहेंगे। राहु षष्ठ में, केतु द्वादश में, मंगल की स्थितियां बारह जनवरी 2023 के बाद से ही वक्री स्थितियों से निकलकर मार्गी हो जाएंगी, परंतु वृषभ राशि स्थान में ही यहाँ मंगल चलायमान रहेंगे। और हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। ये गौर कीजिएगा कि जो राशि भाव के अधिपति हैं वो सप्तम में, देवगुरु बृहस्पति एवं शनिदेव की स्थितियां भी यहाँ प्रथम भाव को देखने वाली होंगी। देवगुरु बृहस्पति निरंतर वृश्चिक राशि स्थान को देखते हुए शनिदेव भी सत्रह जनवरी 2023 से अब यहाँ मंगल प्रधान राशि को देखने वाले होंगे।
ये स्थितियां स्थायित्व देती है। मंगल जहां ग्रहों में सेनापति है, जोश और खरोश के साथ व्यक्ति को लेकर चलते हैं, वहीं शनिदेव और देवगुरु बृहस्पति व्यक्ति को निर्णय से पहले सोचने का अवसर देते हैं। ये जो तारतम्य है आपके लिए एक सिस्टमेटिक नोट कहा जा सकता है। भले ही ढैया का क्रम चलायमान रहेगा, साढ़े साती के बाद की पहली ढैया की ये स्थिति है। इसी वजह से ये स्पष्टता रखें कि आप किसी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, जो कई बार सुगबुगाहट मन में होती है, गलत निर्णय की तरफ तो नहीं है, हमारे लिए सब कुछ बेहतर है, परंतु फिर भी एक संशय का कोना मन में है। किसी व्यक्ति ने कोई बात कही और हम पूरे तरीके से नेगेटिव हो गए, उससे इस समय के क्रम में आपको संभलने की ज़रूरत है। ये याद रखिएगा कि लेखन संबंधी कामकाज में आपका प्रभुत्व यहाँ देखते ही बनता है और वहीं व्यापारिक जीवन में यहाँ एग्जिस्टिंग बेस में हम और क्या डेवलपमेंट लेकर आ सकते हैं उसके बारे में विचार जरूर रखें, क्योंकि चतुर्थ के अधिपति, पंचम के अधिपति, षष्ठ और प्रथम के अधिपति जो स्वयं सप्तम में, पंचम में, चतुर्थ की स्थितियों के साथ में है, ये प्रथम भाव को देख रहे हैं। इसी वजह से आपके लिए एग्जिस्टिंग बेस के साथ में खुद को डेवलप करना, वहां कोई लीकेज तो नहीं है, उसको सबसे पहले थामना और उसके बाद अगले निर्णय की तरफ जाना, ये संभावित तौर पर बेहतरी का एक प्रमुख क्रम रहेगा। वहीं चर्चा करते हैं द्वितीय भाव की। बुध भले ही शत्रु राशि स्थान में हो, बुध भले ही 14 जनवरी के साथ और उसके बाद में यहाँ सूर्यदेव की स्थितियों के साथ में नहीं हो, परंतु ये याद रखने वाली बात होगी कि 14 से 31 जनवरी 2023 के मध्य आपका जो कम्युनिकेशन का लेवल है वो देखते ही बनता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच बनी रहेगी। मंगल की आठवीं दृष्टि आप देखिए कि द्वितीय भावस्थ क्रम में, और वो भी ज्ञान के अधिपति ग्रह के एक तरह से कारक भाव पर और उनके आधिपत्य स्थान पर, इसी वजह से जो कम्युनिकेशन की रूपरेखा है वो देखते ही बनती है। आपने जो कहा व्यक्ति ने उस समय नहीं माना, परंतु भले वो घर जाए चाहे अपने दफ्तर जाए, वहां जाकर उस बात पर मंथन करके आपको कॉल करने वाला हो कि नहीं आप सही थे और हम जुड़ने को तत्पर और तैयार हैं। ये बात कहीं ना कहीं व्यक्तिशः आधार के ऊपर अद्भुत संकेतों को निर्मित करने वाली होती है। वो ताकत, वो आभा, वो दृष्टिकोण आपके साथ मौजूद, परंतु पारिवारिक जनों के साथ सामंजस्य में कमी आ सकती है, इस बात पर आप गौर कीजिएगा। और वहीं पर जो धनागमन की स्थितियां हैं अब वो व्यवस्थित होते चले जाएंगी। प्रमुख बात आप ये देखें कि भले ही ढैया लग रही हो, परंतु मंगल की दृष्टि और स्वयं देव गुरु बृहस्पति का ये 4-10 का संबंध अद्भुत सामंजस्य देता है। अटके हुए रुपए पैसों में और जहां कैलकुलेशंस के अंदर हम गफलत में थे, परंतु अब सुलझने की ओर अग्रसर हैं और वहीं से आर्थिक तौर के ऊपर बेहतरी निकल कर आती है। वो ताकत और वो आभापुंज आपके साथ मौजूद रहने वाला रहेगा। ये स्पष्टता यहाँ आपके साथ। पराक्रम भाव की हम चर्चा करते हैं तो पराक्रमेश होकर शनिदेव चतुर्थ भावस्थ आधार में, वहीं शुक्र की स्थितियां यहाँ शनिदेव के राशि स्थान के साथ में बनी हुई है। ये स्पष्टता रखने का प्रयास कीजिएगा कि यहाँ के अंतराल में आपके लिए प्रमुख तौर पर 14 से 31 जनवरी के मध्य नौकरी पेशा जीवन में नए अवसर आ सकते हैं। उन अवसरों को अपनाकर आगे बढ़ने की पूरी पूरी ज़रूरत आपके लिए रहेगी। जो लोग लंबे समय से किसी भी जॉब में एक्टिव नहीं थे, बारंबार प्रयास कर रहे थे परंतु प्रयास शून्य सिद्ध हो रहे थे, अब एक बड़ी आशा आपके साथ है। आप ह्यूमन रिसोर्सेस के साथ में जुड़े हुए हैं, आप व्यापारिक स्तर पर रेस्टोरेंट संबंधी कामकाज में जुड़े हुए हैं, अपनी टीम को रिशफल करना चाहते हैं, कहीं कुछ और एड ऑन करने की तरफ जाना चाहते हैं। अब मालूम है कि ढैया है, परंतु जो नींव संघर्ष की है वहीं से तो उम्मीदों की और कहीं ना कहीं यथार्थ की एक नई मंजिल खड़ी होगी। वो ताकत आपके साथ में अब रहने वाली है, उसमें कहीं इनकार करने वाली गतिविधि नहीं। पराक्रम में जब भी चतुर्थ हो, दो बारह का संबंध बना रहे हो, परंतु ये दो बारह का संबंध शुभता भरा है। इसी वजह से आप मैन्युफैक्चरिंग, इंडस्ट्रियल संबंधी कामकाज में, मशीनरी संबंधी उद्योग में किसी भी तरीके की व्यवस्थित स्थिति को चाहते हैं तो वो अब आपके साथ यहाँ बनी रहने वाली होगी। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि 14 जनवरी के पहले के सिरे के साथ में आपको कहीं ना कहीं कुछ नकारात्मकता भरे जवाब भी मिल सकते हैं, उससे विचलित होने की ज़रूरत नहीं है। यात्रा चतुर्थ की, जो यहाँ कहीं ना कहीं एंग्जाइटी ड्रिवन इश्यूज होते हैं वो डिस्टर्ब करने वाले हो सकते हैं। सबसे पहले आप उसे संभलें। लेखन संबंधी कामकाज में यहाँ जो आप व्यवस्थित हुए हैं, किसी भी पब्लिशिंग हाउस की तरफ जाना चाहते हैं उस और आप गतिमान हो सकते हैं। माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताओं में अब काफ़ी हद तक कमी की स्थितियां रहेंगी, परंतु जो यहाँ नेटिव प्लेस के साथ जुड़े हुए कार्य हैं, कोई और स्थिति के साथ जुड़े हुए कार्य हैं, थोड़ी सी भी जो देरी निकल कर आती है वो व्यक्ति को विचलित करवा देती है, उससे आप संभलिएगा। फोर्थ हाउस के सैटर्न की वजह से फार्मास्यूटिकल संबंधी कामकाज में आप अपने शहर, अपने गांव, अपने स्थान के साथ में जुड़ना चाहते हैं, अब वहाँ बेहतरी है। परंतु कई बार व्यक्ति जब भी कोई काम की शुरुआत करता है, आज से कल और कल से परसों के साथ में व्यापार में उन्नति देखना चाहता है, जो कि संभव नहीं है। वहाँ खुद को थोड़ा सा स्थायित्व देकर चलने का प्रयत्न आप ज़रूर कीजिएगा। ये प्रमुख निवेदन है आपसे। और वहीं जो आप पुरानी ज़मीन संबंधी सौदेबाजी में लंबे समय से अटकाव महसूस कर रहे थे, अब वहाँ आपके लिए 14 जनवरी और 17 जनवरी 2023 के बाद मेजर बेसिस के डेवलपमेंट्स बने हुए हैं। पंचम भाव, शिक्षा संबंधी स्थितियों के साथ में आप स्वयं को यहाँ व्यवस्थित करते चले जाएंगे। वहीं शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में कोई भी बड़े निर्णय अब लेने हैं आपको, देवगुरु बृहस्पति की इन स्थितियों की वजह से वहां आप गतिमान हो सकते हैं। आप एजुकेशन संबंधी कामकाज में स्वयं को स्थापित करना चाहते हैं, वहां बेहतरी। लिटरेचर में और ज़्यादा कुछ एड ऑन करके खुद को आगे बढ़ाना है तो वहां पर भी आपके लिए बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट्स बने रहेंगे। इस बात को एक मूल मंत्र की तरह स्वयं के लिए अपनाकर चलिएगा कि जो पंचमेश का पंचम भाव में होना है, एक ही इंडिकेशन बारंबार देता है कि इंट्यूशन बहुत अच्छे से बने रहेंगे। जो आप लंबे समय के लिए स्थितियों को विजुअलाइज कर रहे हैं उसी के साथ चलिएगा। अन्य लोगों की बात मानने से कई बार इनकार करना आवश्यक होता है। संतान सुख की और जो भी महिलाएं हैं उनके लिए समय बहुत बेहतर कहा जाएगा। कोई भी चिंतित होने की ज़रूरत नहीं। आप अपनी जॉब को कुछ समय के लिए रिज्यूम करना चाहते हैं, ट्रैवल आदि के अप्रोच को प्लान करना चाहते हैं, वहाँ पर एक मुसलसल रफ्तार आपके लिए बनी हुई है। और इसी के साथ पंचमेश का पंचम भाव में होना ये स्पष्ट करता है कि कहीं ना कहीं इस क्रम के साथ में चलते हुए आपको यहाँ एकांत भी काफ़ी हद तक संतुष्टि देने वाला रहेगा। वहीं षष्ठ भाव रोग और शत्रुहंता योग अभी बना हुआ है। षष्ठेश स्वयं सप्तम भाव में है। इसी वजह से जो हम ऋण संबंधी स्थितियों से बहुत मुश्किल से स्वयं को संभाल कर आगे बढ़े हैं, अब वहाँ खुद को और ज़्यादा व्यवस्थित करने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि शनिदेव मूल त्रिकोण में इनकी तीसरी दृष्टि अपने नीचस्थ राशि स्थान पर है, राहु पर है। राहु शनिदेव वत फल करते हैं और षष्ठेश मंगल भी बहुत ज़्यादा बेटर पोजीशंस में नहीं है। इसी वजह से फाइनेंशियल बर्डन में जो संभले हैं उसको बढ़ाने से बचिएगा। अभी एक्सपांशन करते हैं, चुका बाद में देंगे, ऐसी गफलतों से पूर्णतया बचने की ज़रूरत आपको रहेगी। ये बारंबार निवेदन हम करना चाहेंगे। और आप इस बात पर भी गौर करें कि जो नर्व्स को रिलेट करते हुए इशू होते हैं वो हल्के फुल्के डिस्टर्बेंसेस दे सकते हैं। शत्रु जितने हावी नहीं हैं उतनी उनकी बातें हावी है, इसी वजह से संभलिएगा। भूमि संबंधित किसी भी आप स्थिति के खरीदान की ओर जाना चाहते हैं, अपनी लिमिट को लोन आदि लेने में डिसाइड करके रखें, ये करबद्ध निवेदन आपसे हम करेंगे। वहीं सप्तम भाव के मंगल हैं, गृहस्थ पक्ष के साथ में 12 जनवरी 2023 तक रिएक्शंस निकल कर आ सकते हैं, उनसे संभलिएगा। उसके बाद स्थितियां काफ़ी हद तक नियंत्रण को दर्शाती चली जाएगी। 12 जनवरी के पहले के समय के साथ में मेडिकल संबंधी फील्ड में आप खुद को अच्छे खासे डेवलपमेंट की ओर देखने वाले होंगे। हाँ, एक बात ज़रूर है कि आप किसी भी रिलेशन के साथ में जुड़ चुके हैं, घर परिवार के साथ उस संबंध को रखना चाहते हैं, 22 जनवरी 2023 तक जब तक सप्तमेश पराक्रम में है थोड़ा सा रुकिएगा। उसके बाद में खुद तय करें कि क्या जाया जा सकता है, फिर ही घर परिवार के सामने, मित्रों के सामने बात रखते हैं तो अच्छा। बिजनेस पार्टनरशिप के लिहाजा ये समय इतना ठीक नहीं है। अपनी जो डोमिनेटिंग अप्रोच होती है उससे स्वयं को आप पूर्णतया संभालिएगा। बढ़ते हैं अष्टम की ओर। अष्टमेश होकर बुध यहाँ द्वितीय भाव में है। पुनः अष्टम को देखते हुए हिडन प्रॉब्लम्स पर जो कंट्रोल लेकर आना होता है वो एक व्यवस्थित स्थिति आपके साथ में रहेगी। ये भी याद रखिएगा कि मेटल संबंधी कामकाज में जल्दबाजी करने से बचें। विदेश संबंधी कार्यों में जो बहुत ज़्यादा रुपया पैसा कई बार व्यक्ति खर्च करता है और फिर प्रयास करता है, उससे भी दूरी बनाकर रखिएगा। वहाँ अव्यवस्थाएं निकल कर आ सकती है, वहाँ थोड़ा सा कैलकुलेटिव रहना स्वयं के लिए ज़रूरी रहेगा। ये प्रमुख स्तर पर आपसे निवेदन करना चाहेंगे।
तो वहीं नवम भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो आप देखिएगा कि देवगुरु बृहस्पति, सूर्य एवं शुक्र की दृष्टि लंबे समय तक यहाँ नवम भाव पर रहेगी। आध्यात्मिक स्तर पर प्रगति यानी कि मन के भीतर की शांति और आनंद की स्थितियाँ आपको व्यग्रता से दूर हटाने वाली होगी। हायर एजुकेशन के साथ में जो भी मेजर डिसीजंस को आप अपने साथ में अपनाकर चलना चाहते हैं उस और भी खुद को आप काफ़ी हद तक सिस्टमेटिक कर सकते हैं। रिसर्च संबंधी कार्य में जो बेटरमेंट आप देख रहे हैं, अब उसके साथ में खुद को किसी प्रेजेंटेशन वगैरह की तरफ लेकर जाना चाहते हैं आप, रोकने की ज़रूरत नहीं है। दर्शन की व्यवस्थाएं एक अनुपम और अनूठी जागृति को आपके सामने रखती चली जा रही है। ये भी जीवन की एक प्रमुख विजय का क्रम आपके साथ रहने वाला रहेगा। कुल जमा जोड़ भाग्य का सहयोग ठीक ठाक स्तर पर आपके साथ मौजूद। दशम भाव की चर्चा करते हैं तो ये स्थिति अनुपम है, अनूठी है। दशमेश जब यहाँ पराक्रम में प्रवेश कर जाएंगे, सूर्यदेव की हम चर्चा कर रहे हैं, भले ही आदर्श शत्रु राशि स्थान में हो, परंतु सूर्यदेव की ऐसी स्थिति व्यक्ति को जॉब में और बिजनेस में एक अलग लेवल देने वाली होती है। भले ही आर्थिक तौर पर उतने फायदे नहीं मिले, हालांकि शुरुआती चौदह दिन वो भी दर्शाते हैं और उसके बाद का जो समय है वो पराक्रम में वृद्धि दर्शाता है। आपका नाम जब बढ़ रहा है तो अंततोगत्वा उसके फायदे चहु और मिला करते हैं। उस एक ताकत के स्पंदन के साथ में जीवन को आप लगातार देखते चले जाएंगे। पिता के साथ संवाद कौशल को बनाकर रखिएगा। छोटी छोटी बातों में खुद को उलझाने से बचना अति आवश्यक क्रम रहेगा। वहीं जो खुद को मैनेज करके चलना होता है, अब वहाँ बहुत जोर लगाना होगा, क्योंकि शनिदेव की दृष्टि जब भी यहाँ दशम भाव को देखती है, व्यक्ति नैराश्य का शिकार होता चला जाता है, उससे आप संभलिएगा। लाभ भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो लाभेश होकर जो बुध धन भावस्थ क्रम में रहेंगे, आपके लिए धनागमन में वृद्धि के प्रतिमान स्पष्ट तौर पर मिलते चले जाएंगे। रुकावट और बाधा दूर दूर तक भी नहीं है। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में बेहतरी के क्रम लगातार मौजूद हैं। और वहीं इस बात को भी स्मृतियों में रखने का प्रयास करें कि आप जो यहाँ अलग अलग जगहों पर निवेश के बारे में विचार करते हैं उस और जा सकते हैं। संतान पक्ष को कामकाज में सम्मिलित करना है, उस लिहाजा ये समय ठीक है। और वहाँ से रिएक्शंस भी दूर होने वाले होंगे, क्योंकि बृहस्पति की पुनः दृष्टि लाभ भाव पर भी बनी हुई है। पंचमेश होकर यहाँ का कारकाधिपत्य यहाँ के कारकाधिपत्य के साथ में पूर्णतया जुड़ा हुआ, क्योंकि एकादश और पंचम की जो स्थितियां हैं वो बृहस्पति के साथ बहुत गहराई से कारक स्तर के साथ जुड़ी होती है। द्वादश की चर्चा करें तो केतु मोक्ष कारक स्थितियों का निर्माण करते हैं। जब आज के क्षण में मोह से विरक्ति है, तो कहीं न कहीं भक्ति भाव के साथ आसक्ति है और वहीं से अपेक्षाओं से दूर हटकर व्यक्ति जीवन को देखता है। हालांकि विदेश संबंधी क्रम में धीमापन है, खर्चों की स्थितियां बनी हुई है, परंतु प्रयास करना व्यक्ति कैसे छोड़ सकता है, इसी बात को अपनाकर चलिएगा और वहीं से व्यवस्थित होते चले जाइएगा। इस महीने एक अद्भुत क्रम बन रहा है। आप देखें कि जो द्वितीय के अधिपति पंचम में चार दस का संबंध है, वहीं जो एकादश के अधिपति यहाँ द्वितीय में चार दस का संबंध है, द्वादश के अधिपति यहाँ पराक्रम में चार दस का संबंध है। ये संबंध धन, पराक्रम, क्षमता और व्यय, इन चारों ही आधार के साथ में व्यक्ति को आगे बढ़ाता है। खर्च भी ऐसे जो व्यक्ति की यश, मान और प्रसिद्धि की सिद्ध हस्त स्थितियों को लेकर आते चले जाएं। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में अब आप काफ़ी हद तक संभलने वाले रहें। तो ये था मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए जनवरी 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।